आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Given question है, name the following the technical term used for differences between birth rate and death rate of a population. ठीक है, यहाँ पे क्या बात हो रही है कि birth rate और death rate of the population के डिफरेंस का जो टेक्निकल टर्म है वो क्या कहलाता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि birth rate क्या होता है। ठीक है, तो जब हम बात करते हैं birth rate की, birth rate का मतलब होता है टोटल नंबर ऑफ इंडिविजुअल कितने बॉर्न हुए हैं। क्या बात हो रही है, इंडिविजुअल कितने बॉर्न हुए हैं, किसमें, पॉपुलेशन में, उस पर्टिकुलर ईयर में। ठीक है, तो हम उसे क्या कहेंगे, birth rate. ठीक है, birth rate किसका, उस पॉपुलेशन का। नेक्स्ट बात करते हैं हम डेथ रेट की। ठीक है, अब डेथ रेट को हम कैसे समझ सकते हैं कि टोटल नंबर ऑफ डेथ, क्या बोल सकते हैं, टोटल नंबर ऑफ डेथ। अब टोटल नंबर ऑफ डेथ भी हम क्या बात कर रहे हैं कि पर यूनिट टाइम, किसकी बात कर रहे हैं, पर यूनिट टाइम में जो टोटल नंबर ऑफ डेथ हो रही है वो भी कहाँ पे, एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन में, किसकी, एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन की बात हो रही है, उसे हम कहेंगे डेथ रेट। ठीक है, अब इन दोनों के डिफरेंस को निकालने के लिए जो टर्म यूज होता है that is known as growth rate of population. क्या कहा जाएगा उसे, ग्रोथ रेट ऑफ पॉपुलेशन, यानी जो टेक्निकल टर्म यूज की जाती है that is known as growth rate of population. ठीक है, इसमें क्या होता है बेसिकली, जब birth rate इंक्रीज होता है, क्या होगा, जब birth rate इंक्रीज होगा एज वेल एज जब जो डेथ रेट है, किसकी बात हो रही है, डेथ रेट, डेथ रेट क्या होगा, डिक्रीज होगा, तो बेसिकली इसका रिजल्ट क्या आएगा, पॉपुलेशन इंक्रीमेंट आएगा। क्या होगा, जो पॉपुलेशन है वो इंक्रीज होगी। तो यहाँ पे हमें आंसर मिलेगा that is growth rate of population. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।